तो फ्रेंड्स आज बनाने वाली हूँ मैं chawal ka nashta और आप इसको सुबह के नाश्ते में भी बना सकते हो जब आपको छोटी मोटी भूख लगे और फ्रेंड्स शाम के नाश्ते में भी। और ये चावल का है, इसको uttapam भी कहते हैं, हमारे जौनसार बावर में इसको कपरोड़ी या अस्के के नाम से जानते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए कितनी अच्छी इसमें जाली उठी है और फ्रेंड्स ये बहुत ही आसान इसको बनाना है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो फ्रेंड्स इस डिश को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं एक कप मैंने चावल के आटे का लिया है और एक कप मैंने गेहूँ के आटे का। कोई इसमें जो मक्की का आटा है वो भी मिक्स करते हैं और झंगोरा है उसका आटा भी मिक्स करते हैं, पर मैंने यहाँ पे चावल और गेहूँ का आटा ही मिक्स किया है। तो फ्रेंड्स ये वेट में, वज़न में ये 400 ग्राम है। तो फ्रेंड्स आप कप या कटोरी सेट कर लिए तो इससे आपको बनाने में आसानी रहेगी। तो फ्रेंड्स जो ये आटा है इसको हम छान लेते हैं और आप ज़रूर छान लें क्योंकि इसमें छोटे-छोटे कण होते हैं चावल के, वो रह जाते हैं तो उसका जो बन के बहुत ही बेकार टेस्ट आता है। तो आप इसको बिल्कुल छान लीजिएगा। तो फ्रेंड्स ये डिश हमारे जौनसार में तो बहुत ही ज़्यादा बनती है और जब भी मैं ये डिश बनाती हूँ तो मुझे अपने दादी जी की याद आती है क्योंकि दादी जी हमें बहुत ज़्यादा ये खिलाती थी। और फ्रेंड्स इसको नमकीन, मैं आज नमकीन बना रही हूँ पर ये मीठे भी बनते हैं, उसकी रेसिपी भी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और फ्रेंड्स ये जो नमकीन है इसको दही के साथ या दाल के साथ खाते हैं। और फ्रेंड्स जब भी हमारी दादी ये कपरोड़ी बनाती थी तो वो बिल्कुल राजमा की दाल या कुल्थी की दाल और, और घर में जमाई हुई दही, उसके साथ तो खाने का कुछ अलग ही स्वाद आता था और सौ गुना ज़्यादा स्वाद दही के साथ इसका बढ़ जाता था। और फ्रेंड्स जो मीठे बनते थे वो घी के साथ बनाए जाते थे। तो फ्रेंड्स जो ये मैं यहाँ पे मैंने ये जो आटा है ये अच्छी तरह छान लिया है। और फ्रेंड्स यहाँ पे मैं स्वाद अनुसार नमक ले रही हूँ, आप भी स्वाद अनु-, अनुसार ही नमक लें। और फ्रेंड्स बाकी इसमें और कुछ नहीं डलेगा, इसमें मैं सिर्फ एक चौथाई बेकिंग सोडा डाल रही हूँ। इसको भी आप बिल्कुल कम डालें, यदि ज़्यादा मात्रा में आप बेकिंग सोडा ये डाल दोगे तो फ्रेंड्स जो आपके ये uttapam या कपरोड़ी जो भी आप नाम दे रहे हो इसको, ये बनेंगे तो अच्छे नहीं बनेंगे और बिल्कुल भी अच्छे बिल्कुल बनेंगे भी नहीं और कच्चे रह जाएंगे। तो आप इसका ध्यान रखें, इसको बिल्कुल सही मात्रा में आपको ऐड करना है। तो फ्रेंड्स जो ये आटा है और ये नमक नुमक मैं इसमें अच्छी तरह मिक्स कर दूंगी ताकि ये आटे में अच्छी तरह मिक्स हो जाए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे यदि आप ठंड में इसको बना रहे हैं इस रेसिपी को तो आप गर्म पानी, गुनगुना पानी लीजिएगा और यदि आप गर्मियों में बना रहे हैं तो आप नॉर्मल पानी यूज़ कर सकते हो। और फ्रेंड्स इसको हम इसका एक अच्छा सा बैटर हम तैयार कर लेंगे और आप एक साथ सारा पानी ना डाल दें, इससे क्या होगा जो ये बैटर हम कपड़ोड़ी बनाने के लिए तैयार कर रहे हैं तो ये बिल्कुल अच्छा नहीं बनेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने एक कप पानी का पहले ऐड कर दिया है और दूसरा कप मैं अब ऐड कर रही हूँ। तो इसको हम अच्छा सा एक घोल हम तैयार कर लेंगे। और फ्रेंड्स इसी तरह आपको ये घोल तैयार करना है। और फ्रेंड्स जो ये डिश है ये बहुत ही जल्दी बन के भी तैयार हो जाती है। और फ्रेंड्स जो बच्चे हैं, बच्चे भी ये बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं क्योंकि खाने में भी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। और फ्रेंड्स जब भी आप टिफ़िन में कभी आपको देर हो जाए टिफ़िन बनाने के लिए बच्चों के लिए, तो आप ये फटाफट बना के तैयार कर सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और फटाफट बनने वाली डिश है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने ये 400 ग्राम ये मैंने यहाँ पे आटा लिया है और इसमें मैं पानी ऐड करने वाली हूँ आधा लीटर। तो फ्रेंड्स एक कप मैं और इसमें पानी का ऐड कर रही हूँ क्योंकि ये जो बैटर है अभी बिल्कुल परफेक्ट नहीं है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मैंने एक कप और इसमें पानी का ऐड कर दिया है। तो ये एक आधा लीटर पानी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। तो इससे ज़्यादा पानी हमें इसमें ऐड नहीं करना है। तो ये जो बैटर है बिल्कुल हमारे लिए परफेक्ट है। इसी तरह का हमें बैटर ये जो uttapam या कपरोड़ी हम बना रहे हैं उसके लिए बिल्कुल परफेक्ट है। और फ्रेंड्स इसको रेस्ट देना भी थोड़ा ज़रूरी है। 10-15 मिनट का आप इसको रेस्ट दें, इससे जो ये आटा है ये अच्छे तरह फूल जाता है और जो कपरोड़ी है हमारी बहुत ही अच्छी बनती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं 10-15 मिनट के लिए इसको ढक्कन से कवर करके मैं रहने दे रही हूँ ताकि जो आटा है वो बिल्कुल सेट हो जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स 10-15 मिनट हो गए हैं और देखते हैं हमारा जो आटा है वो अच्छी तरह फूल गया है। और ये देखिए फ्रेंड्स मैं करछी से आपको दिखा रही हूँ, इस तरह का बिल्कुल बैटर चाहिए, इससे ना गाढ़ा ना पतला। तो ये देखिए फ्रेंड्स आप बनाने से पहले इसको थोड़ा करछी से घुमा लीजिए क्योंकि जो आटा है वो नीचे बैठ जाता है। और फ्रेंड्स अब जो ये हम कपरोड़ी बना रहे हैं इसको बनाना हम शुरू करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स पहले ही मैंने गैस पे तवा रख दिया था, तवा हमारा अच्छा तरह गर्म हो गया है और गैस की फ्लेम बिल्कुल लो कर दें। और जो ये तवा है इस पर थोड़ा मैं तेल से इसको ग्रीस कर रही हूँ। और अदरवाइज़ मैं आपको कह दूँ फ्रेंड्स, जो ये हम आज ये chawal ka nashta बना रहे हैं ये बिल्कुल भी चिपकता नहीं है, पर मैं इस पर थोड़ा सा तेल इसलिए लगा रही हूँ कि इससे जो ये तेल की है थोड़ी मुझे खुशबू बहुत अच्छी लगती है। और इसको मैं ढक्कन से कवर करके पका रही हूँ। बहुत सारे इसको खुले में भी पकाते हैं, पर यदि ये कच्चा रह जाता है तो आपको बीमार भी कर सकता है। फ्रेंड्स आप ढक के यदि आप इसको पकाओगे तो आपका जो ये कपरोड़ी आप जो बनाओगे ये बिल्कुल परफेक्ट बनेगी और इसमें जाली भी अच्छी आएगी और ये बिल्कुल कच्चा भी नहीं रहेगा। और जो ये पका, जो हम ढक्कन से इसको कवर करके पकाते हैं, इससे जो ये ऊपर की जो लेयर होती है ये अच्छे तरह हमारी ब्राउन हो जाती है, ये देख सकते हो आप। और इसमें मैं आपको जाली दिखाती हूँ, कैमरे से जूम करके मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स कितनी अच्छी हमारी इस पर जाली उठी है। तो इसी तरह आप ये uttapam या कपरोड़ी बनाएं। और फ्रेंड्स आपको मैं इसका बैक दिखाती हूँ। ये देखिए कितना परफेक्ट बना है, ना बिल्कुल जला है, बिल्कुल ये जैसे डोसा होता है उसी तरह ये बिल्कुल खाने में tasty लगता है। और फ्रेंड्स जो इसमें ये तेल की थोड़ी सी खुशबू आती है, मुझे तो ऐसा लगता है जैसे मतलब जब ये दादी हमारी तवे पे तेल लगाती थी तो हमें पहले ही पता लग जाता था आज कपरोड़ी बनने वाली है। तो फ्रेंड्स ये बिना मैं ऑयल का ये एक कपरोड़ी मैं आपको बना के दिखा रही हूँ, आप इसको विदाउट ऑयल के भी बना सकते हो। तो फ्रेंड्स ये आपके लिए। और फ्रेंड्स इसको ढक्कन से कवर करके ये बहुत ही ज़्यादा जल्दी भी कुक हो जाता है और वैसे इसमें बिल्कुल भी समय नहीं लगता है। ये बिल्कुल आपके आंखों के सामने पलक झपकते ही ये बिल्कुल कपरोड़ी हमारी बन के तैयार हो जाती है। और ये देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल परफेक्ट आपके भाषा में uttapam बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। और बैक देखिए इसका बिल्कुल ये परफेक्ट बन के तैयार हो गया और मन कर रहा है कि कब मैं इसको सर्व करूं और कब मैं इसके, इसको दही के साथ फटाफट इसको खाऊं। और फ्रेंड्स अब हम इसको सर्व करते हैं। सारे uttapam इसी तरह आपको बनाने हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं थोड़ी सी दही ले रही हूँ और दही के ऊपर ग्रीन चटनी, वाह, अब मतलब खाने में आज बहुत ही मज़ा आने वाला है। और थोड़ा सा मैंने इसको गार्निश किया है कड़ी पत्ते से। और फ्रेंड्स ये देखिए हमारे जालीदार uttapam या कपरोड़ी बनके तैयार हो गई है। और फ्रेंड्स आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये जो मैंने रेसिपी आपके साथ शेयर की है बहुत ही ज़्यादा आपको पसंद आने वाली है। और ये हमारा जौनसार का बहुत ही tasty फूड है, तो आप इसको ज़रूर बनाएं। और फ्रेंड्स यदि आपको मेरी video पसंद आती है तो प्लीज़ video को लाइक कीजिए, लोगों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट्स कीजिए। और यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल परफेक्ट जालीदार हमारा ये कपरोड़ी बन के तैयार हुई है और ये सच में ही बनाने का बिल्कुल सही तरीका है। और फ्रेंड्स मैं आपको दिल से फिर से एक बार कह रही हूँ कि यदि आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ प्लीज़ इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा आप अपने दोस्तों के साथ भी और इसको इंजॉय कीजिएगा। और मैं तो इसको इंजॉय कर रही हूँ क्योंकि मेरे से अब बिल्कुल भी रहा नहीं जा रहा है। और दही के साथ तो बिल्कुल आहा हा आज बहुत मज़ा आने वाला है। और आप इसको राजमा के या कुल्थी के दाल के साथ भी खा सकते हो, पर अधिकतर हमारे यहाँ इसको दही के साथ इसका सेवन किया जाता है और दही के साथ ये बिल्कुल परफेक्ट इसका कॉम्बिनेशन है। तो फ्रेंड्स यहीं पे मैं video का एंड करती हूँ। Thank you.